लड़कियों से ये साथ जूट बोलते हैं लड़के जब आपको कोई लड़की पसंद आ जाये तो उसे आप हर हाल में पाना चाहते हैं इसके लिए अगर आपको जूट भी बोलना पड़े तो कई बार आप इसकी भी परवाह नहीं करते हैं आईए जानते हैं वो साथ बातें जो लड़के किसी लड़की को इमप्रेस करने के लिए बोलते हैं एक, शुरुवाती बाचीत में लड़के अक्सर लड़कियों से उनकी पसंद और नापसंद के बारे में बात करते हैं एक बार पसंद जान लेने के बाद वो चीज़ें उनकी भी पसंदी और नापसंदी की लिस्ट में सपने आप आ जाती हैं लड़कियों को इंप्रेस करने के लिए लड़के अक्सर ये जूट बोलते हैं 2. ज्यादतर लड़के अपना पास्ट शेर करना पसंद नहीं करते हैं वे अपनी पुरानी गर्ले फ्रेंट्स के बारे में लड़की के मिजाज के हिसाब से जूट बोल देते हैं 3. फिटनेस के बारे में भी ज्यादतर लड़के जूट बोलते हैं एक मिनट में 40 पुश अप मारने के बारे में डींग अपना हो या फिर दर में बढ़ा चड़ा कर बात बतानी हो लड़कियों को इंप्रेस करने के लिए लोग भितनेस को लेकर जूट बोलते हैं चार, ज्यादतर लड़के अपनी सालरी के हिसाब से ज्यादा खर्च दिखाते हैं अपने परिवार के स्टेटस के बारे में भी बढ़ा चड़ा कर बात करना लड़कों की आदत है पांच, लड़की के दोस्तों को पसंद करने का नाटक भी लड़के खूब करते हैं चे, लड़के भले ही लड़की को हमेशा याद ना करने लेकिन पूछे जाने पर बताते हैं कि वे यादों में खोए ही रहते हैं साथ, ज्यादतर लड़के शुरुआत में खुद को पेमेनिस्ट दिखाते हैं भले ही उनको इसका मतलब ना पता हो लेकिन पूछ दिखाने के लिए लोग ऐसा करते हैं